अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my YouTube channel Quick Learning with Noor. आज हम taufiq rafat की एक यूनिक पोम kitchens को डिस्कस करने लगे हैं। आज इसी एक लेक्चर में हम इस पोम के introduction, key facts, literary and poetic devices, line by line analysis, themes और सिंबल्स को कवर करेंगे। लेक्चर बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो इसको कंप्लीट वॉच करना। फर्स्ट ऑफ ऑल हम taufiq rafat की लाइफ की कुछ मेजर फैक्ट्स को डिस्कस करेंगे। Taufiq Rafat was born on twenty fifth October nineteen twenty seven while he died on second of August in nineteen ninety eight and he was 71 years old at the time of his death. और उनकी बर्थ और डेथ के ईयर्स को ही देखकर आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो मॉडर्न टाइम पीरियड से बिलोंग करते थे। He was a Pakistani English modern poet. उनकी नेशनैलिटी पाकिस्तान थी, मगर वो अपनी पोइट्री में इंग्लिश लैंग्वेज को यूज़ करते थे। taufiq rafat एजरा पाउंड से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे, क्योंकि एजरा पाउंड अपनी पोइट्री में इमेजरी और स्ट्रेट फॉरवर्ड टोन को यूज़ करते थे। इसके अलावा taufiq rafat को इंग्लिश लिटरेचर में पाकिस्तानी Idiom के पायोनियर भी कंसीडर किया जाता है, क्योंकि taufiq rafat ही वो पोइट थे जिन्होंने इंग्लिश लिटरेचर में पाकिस्तानी Idiom को इंट्रोड्यूस करवाया था। वो अपनी पोइट्री में सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड लैंग्वेज को यूज़ करते थे। उनकी लिखी गई poems short in length but comprehensible यानी कि इजीली अंडरस्टैंडेबल हैं। अब हम उनकी पोम kitchens के की फैक्ट्स को डिस्कस करने लगे हैं। taufiq rafat की लिखी गई पोम kitchens एक ट्रेडिशनल पोम है, यानी कि kitchens एक ऐसी पोम है जिसमें ओल्ड ट्रेडिशंस को रिकॉल किया जाता है। इस पोम में kitchen में काम करने वाली औरतों की सफरिंग को भी दिखाया गया है। kitchens poem में ओल्ड और न्यू ट्रेडिशंस के बारे में भी डिस्कशन की जाती है। इसके अलावा पास्ट और प्रेजेंट लाइफस्टाइल के दरमियान कंपैरिजन भी किया जाता है। Arrival of the monsoon taufiq rafat की फर्स्ट पोइटिक कलेक्शन है और इसी पोइटिक कलेक्शन में 1985 में पोम kitchens को भी पब्लिश करवाया गया था। और अराइवल ऑफ द मानसून में जिन Poems को शामिल किया गया था उन्हें 1947 से लेकर 1978 तक लिखा गया था। पोम kitchens को एक नॉस्टैल्जिक पोम भी कंसीडर किया जाता है। Nostalgia can be defined as a need of past और longing for the past. In simple words, nostalgia में कोई भी पर्सन फिजिकली तो इसी वर्ल्ड में प्रेजेंट होता है, मगर मेंटली तौर पर वो पास्ट लाइफ की यादों में खोया रहता है। taufiq rafat बार बार इस पोम में पास्ट लाइफ का जिक्र करते रहते हैं। अब हम इस पोम में यूज होने वाले सिंबल्स को डिस्कस करेंगे। Old kitchen is used as a symbol of traditions, culture, innocence, love for nature, pure and simple life, while the new kitchen is used as a symbol for living traditions and culture, newness, materialistic life, lack of sympathy, no love and compassion, and the last one is destruction of values. और इस पोम में वर्ड वार्मथ को भी यूज किया जाता है जो कि लव को सिंबलाइज करता है। अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक शेयर करके अभी से अच्छा सा कमेंट भी कर दें। First of all we are going to talk about the title of this poem kitchens. इस पोम के टाइटल में वर्ड kitchens को प्लूरल फॉर्म में यूज किया गया है, जो ये सिग्निफाई करता है कि इस पोम में ट्रेडिशनल और मॉडर्न kitchens के दरमियान कंपैरिजन किया जाएगा। अब हम इस पोम को line by line deeply analyse करेंगे और उसके साथ साथ इस पोम में यूज होने वाले themes को भी डिस्कस करेंगे। Kitchens were places we grew Up in. Poet past life को याद करते हुए कहते हैं kitchens वो जगह थे जहां पर हम बड़े हुए, यानी कि उन्होंने अपनी लाइफ का बहुत ज़्यादा टाइम kitchens में ही गुजारा था। अब आगे ट्रेडिशनल kitchens की डिस्क्रिप्शन की गई है। स्पीकर ये बताते हैं कि पुराने ज़मानों में kitchens ऊंची छतों वाले और हवादार होते थे। वो kitchens अपने धुओं और मसालों की तेज़ खुशबू से हमें अपनी तरफ मुतवज्जो करवाते थे। हाई रूफ्ड का मतलब ऊंची छत वाले, स्पेशियस मतलब हवादार, पंजेंसी मीन स्ट्रॉन्ग स्मेल रखना, स्मोक मीन धुआं और इस लाइन के लास्ट वर्ड स्पाइसेस का मतलब मसाले हैं। From December beds we hurried to the cheer of wood fire. अब यहाँ पर सीजन भी बताया जा रहा है कि दिसंबर का मौसम था और हम लकड़ी के जलने की खुशी में अपने बिस्तरों से बाहर निकल आए, क्योंकि हम ये जानते थे कि माँ ने लकड़ी नाश्ता तैयार करने के लिए जलाई है और हम इकट्ठे मिलकर नाश्ता करने की खुशी में ही अपने बिस्तरों से बाहर निकल आए। Above it sang black kettles, और उस जलती हुई लकड़ी के ऊपर काले रंग की केतली या बर्तन पड़ा था जिसमें चाय बन रही थी और वह बर्तन सीटी बजाते हुए अपना गाना गा रहा था। पुराने ज़माने में लकड़ी को जलाकर उसके ऊपर चाय बनाई जाती थी, जिसकी वजह से बर्तन के नीचे वाला हिस्सा काला हो जाता था। Once there we dawdled over last night's curry, यानी कि जैसे ही हम रात के बचे हुए सालन की तरफ आहिस्ता आहिस्ता बढ़े। लाइन नंबर सेवन से लेकर लाइन नंबर ट्वेल्व तक। दिसंबर बेड्स का मतलब दिसंबर के मौसम वाले बिस्तर, हरीड का मतलब भागना, चीयर का मतलब खुशी, वुड फायर का मतलब लकड़ी का जलना, ब्लैक केटल्स मतलब काले रंग की केतलियां या बर्तन, डॉडल्ड का मतलब आहिस्ता आहिस्ता बढ़ना, करी मतलब रात का सालन और सैंग का मतलब सीटियां बजाना है। And fresh bread dripping from the saucepan, eggs and everlasting bowls of tea. और यहाँ पर ट्रेडिशनल वे ऑफ ईटिंग को भी डिस्क्राइब किया गया है। पुराने ज़माने में लोग रोटी के छोटे छोटे टुकड़े करके उन्हें सालन में मिक्स करके खाते थे और उस सालन की कढ़ाई में से ताज़ा रोटी टपकती थी। हम उस रोटी के साथ अंडे और चाय भी पीते थे। एवरलास्टिंग बाउल्स का मतलब हमेशा के लिए वही सेम प्याले होना है, यानी कि हम हमेशा एक जैसे प्यालों में ही चाय पीते थे। चाय पीने और नाश्ता करने के साथ साथ हम लाइफ के प्राइमरी मैटर्स पर भी डिस्कशन करते थे। These primaries are birth, death, marriages and crops. Traditional time में लाइफ के सिर्फ बेसिक और प्राइमरी मैटर्स पर डिस्कशन की जाती थी और मॉडर्न टाइम्स की तरह गॉसिप्स करने के लिए उनके पास ज़्यादा वक्त नहीं होता था, मगर वो अपना सारा वक्त अपनी फैमिली के साथ गुजारते थे। इस तरह यहाँ पर स्ट्रॉन्ग फैमिली कनेक्शन के थीम को भी हाईलाइट किया गया है। Mother presided contributing only her presence. माँ सदारत करते हुए यानी कि गाइडलाइन प्रोवाइड करते हुए अपनी प्रेजेंस को शो करने के लिए अपना हिस्सा डालती है। बिजी लैडलिंग लैडलिंग जो कि सबको खाना सर्व करने में मसरूफ़ है। नॉइस वाज वार्मथ, हम एक दूसरे से बातें कर रहे थे जिससे शोर पैदा हो रहा था, मगर इस शोर से भी दिल को बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है। यहाँ पर वर्ड वार्मथ फैमिली लव और कनेक्शन को सिंबलाइज कर रहा है। इन लाइंस में फ्रेश ब्रेड का मतलब ताज़ा रोटी, ड्रिपिंग टपकना, सॉस पैन बर्तन, एवरलास्टिंग हमेशा रहने वाले, प्राइमरीज बुनियादी, प्रिजाइडेड सदारत करना, कंट्रीब्यूटिंग हिस्सा डालना, प्रेजेंस मौजूदगी और लैडलिंग का मतलब तकसीम करना है। आगे स्पीकर मॉडर्न लाइफस्टाइल और मॉडर्न kitchens की डिस्क्रिप्शन देते हैं। Now in this cramped spaces there is no time for talk, यानी कि मॉडर्न टाइम्स के kitchens बहुत ज़्यादा तंग हैं ना तो ये किचन हवादार हैं और ना ही इनकी ऊंची छतें हैं। इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से लोग गांव से शहरों की तरफ मुंतकिल होना शुरू हो गए थे, जिसकी वजह से शहरों में जगह कम पड़ने लग गई और लोग तंग घरों में रहना शुरू हो गए। मगर फिर भी इन तंग कमरों और घरों में किसी के पास भी दूसरे के साथ बात करने के लिए वक्त नहीं है। घर के अफराद कुछ ना करते हुए भी एक दूसरे के साथ बात नहीं कर सकते, क्योंकि फैमिलीज की जगह इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस ने ले ली है, जिसकी बेस्ट एग्जांपल मोबाइल फ़ोन है। स्टेनलेस होमोजेनिटी यानी कि उनकी ज़िंदगी में एक बेरंग सी यकसानियत आ गई है। उन्होंने अजीब सी डल रूटीन को फॉलो करना शुरू कर दिया है और वो एक दूसरे के साथ रहते हुए भी एक दूसरे के मामलात से बेखबर हैं। यहाँ पर वर्ड क्रैम्प स्पेस का मतलब तंग जगह, स्टेनलेस का मतलब बेरंग और होमोजेनिटी का मतलब यकसानियत है। हमारी आज की ज़िंदगी हमारे बुजुर्गों की पुरानी ज़िंदगी पर हकारत अमेज आंखें जमाए हुए है, यानी कि modern lifestyle traditional lifestyle का मजाक उड़ाती है। चेयर्स आर इंसुलर यानी कि कुर्सियां अब तंग हो चुकी हैं। यहाँ पर वर्ड चेयर्स ह्यूमन हार्ट को भी रिप्रेजेंट करती हैं, जो मॉडर्न वर्ल्ड के साथ साथ बहुत ज़्यादा सेल्फिश हो चुका है और वो किसी की भी ट्रू फीलिंग्स या इमोशंस को एनकरेज नहीं करता। इसी तरह कुर्सियां भी लकड़ी की बनी हुई फटियों की इंटीमेसी यानी कि कुर्बत की हौसला अफजाई नहीं करती। पुराने वक्तों में लोग लकड़ी की बनी हुई फटियों पर बैठकर आपस में बातें करते थे, मगर अब लोगों की ज़िंदगी से फैमिली लाइफ, लव और कनेक्शन ख़त्म हो चुका है। The table tucks bellies in यानी कि मेज़ पर इतना ज़्यादा खाना होता है कि हमारे पेट भर जाते हैं। We would not dream of coming to this place, हम इस जगह पर दोबारा आने का ख्वाब नहीं देखेंगे। टू सेवर आवर ट्रियम्फ, अपनी फतह का जश्न मनाने के लिए, और अनबर्डन आवर ग्रीफ्स या अपने दुखों या तकलीफ़ों का बोझ कम करने के लिए। यानी कि स्पीकर ये कहते हैं कि हम अपनी फतह का जश्न मनाने के लिए या अपने दुखों के बोझ को कम करने के लिए किचन में दोबारा आने का ख्वाब नहीं देखेंगे। Chromium and Formica have replaced the textured homeliness of plaster, यानी कि क्रोमियम और फॉर्मिका की बनी हुई चीज़ों ने प्लास्टर की बनी हुई चीज़ों को रिप्लेस कर दिया है। पुराने ज़मानों में लकड़ी की फटियों का इस्तेमाल किया जाता था जिनकी एक रफ सी टेक्सचर होती थी, मगर अब खूबसूरती और नफासत से बनाई गई कुर्सियों का इस्तेमाल किया जाता है। क्रोमियम और फॉर्मिका की तरह ही न्यू ट्रेडिशंस ने ओल्ड ट्रेडिशंस को रिप्लेस कर दिया है। पुराने वक्तों में लोग kitchens में बैठकर प्राइमरी मैटर्स पर डिस्कशन करते थे, मगर आजकल किसी के पास भी अपनी खुशी या गम को दूसरों के साथ बांटने के लिए वक्त नहीं है। मॉडर्न किचन में हर एक चीज़ अस्पताल की तरह साफ सुथरी है। यहाँ पर वर्ड किचन को हॉस्पिटल के साथ सिमिली के थ्रू कंपेयर किया गया है। द सरलिस्ट क्लॉक यानी कि हकीकत पसंद घड़ी, यहाँ पर वर्ड सरलिस्ट को सरलिज्म मूवमेंट से डिराइव किया गया है। Surrealism in literature can be defined as an artistic attempt to bridge together reality and imagination. Literature में अगर सरलिज्म को डिफाइन किया जाए तो ये एक ऐसी मूवमेंट है जिसमें रियलिटी और इमेजिनेशन के दरमियान डिफरेंसेस को फाइंड आउट करने की कोशिश की जाती है। And surrealism can also be defined as a style in art and literature in which ideas, images and objects are combined in a strange way like in a dream. Surrealism art और लिटरेचर में यूज होने वाला एक ऐसा स्टाइल है जिसमें आइडियाज, इमेजेस और ऑब्जेक्ट्स को ड्रीम की तरह कंबाइन किया जाता है। Where once the eloquent grandfather swung, जिसको एक बार हमारे फसीह बलीग दादा जान ने फोर्सफुली दीवार पर लटका दिया था। क्लिक्स फॉरवर्ड स्टिफली, वो घड़ी आहिस्ता आहिस्ता नरमी के साथ आगे बढ़ती जा रही है। अब इस लाइन के थ्रू पोइट ये रिप्रेजेंट करते हैं कि वक्त गुजरता जा रहा है और वक्त किसी का भी इंतजार नहीं करता। We are deferential to the pleasures of electric toast, जबकि हम इलेक्ट्रिक टोस्ट की ईजाद से मिलने वाली खुशी के शुक्रगुजार हैं, क्योंकि मॉडर्न मैन इलेक्ट्रिक इंस्ट्रूमेंट्स को यूज करता है ताकि उसका काम और ज्यादा आसान हो सके। And take our last gulps standing up, जबकि हम किचन में ही खड़े खड़े अपनी आखिरी सांस लेते हैं। स्पीकर को ये फील होता है कि क्लॉक उनके दादा जान हैं, जो कि क्लॉक की तरह खामोशी से खड़े उन्हें देखते रहते हैं और जब मॉडर्न वर्ल्ड और उनके हालात देखते हैं तो उन पर हंसना शुरू कर देते हैं। मॉडर्न वर्ल्ड में हर बंदा अपनी ही दुनिया में मगन है। लोग तंग तंग घरों में रहते हुए भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के मोहताज हैं, क्योंकि वो मोहब्बत, एहसास और मेहनत की आला सलाहियतों को खो चुके हैं। पहले ज़माने में अम्मी जान लकड़ी की बनी हुई फटियों पर बैठकर खाना बनाती थीं, मगर अब लोग किचन में भी हर काम खड़े होकर करते हैं। वो किचन और फैमिली कनेक्शन से मिलने वाली मोहब्बत, खुशी और एहसास से बेखबर हैं। इसी वजह से मॉडर्न लाइफ में एलियनेशन और आइसोलेशन एक प्रोमिनेंट प्रॉब्लम है। किचन पोएम में यूज होने वाले प्रोमिनेंट themes में tradition versus modernity, nature versus artificiality, growth in the kitchen, family connection और relationship, motherhood, past versus present lifestyle, replacement of cultures और ट्रेडिशंस और इसके अलावा ड्रॉबैक्स ऑफ मॉडर्न लाइफ भी शामिल हैं। So that's all for today's lecture. Thank you so much for watching this video. अगर वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव थी तो वीडियो को लाइक शेयर करके एक अच्छा सा कमेंट भी कर दें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेक्चर्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के लिए आप मेरी फेसबुक आईडी को भी फॉलो कर सकते हैं। न्यू टॉपिक्स की सजेशन भी आप नीचे कमेंट सेक्शन या कम्युनिटी टैब में दे सकते हैं। सो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह we will meet in the upcoming video lecture. Take great care of yourself and your family. अल्लाह ताला आप सबका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।